वीडियो हमारा है I know why the caged bird sings by Maya Angelou. ये पोएम है। आ, आगे बढ़ने से पहले बता दूं, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ये जो बेल आइकन है इसको दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहे। सबसे ज़्यादा रिक्वेस्ट थी इसी वीडियो के लिए, तो इसीलिए आपके सामने ये पोएम है। थोड़ा सा बैकग्राउंड दे दूँ पोएम का। ये पोएम इस केज में बैठी हुई एक चिड़िया के ऊपर है, ठीक है। तो कंपैरिजन किया है इस पोएम में एक इस चिड़िया के बारे में जो केज में है और एक एक चिड़िया और है जो खुले आकाश में स्काई में घूमती है, जिस जो बिल्कुल फ्री है। तो इन दो चिड़ियाओं के बीच की लाइफ के बारे में यहाँ पे पोएट ने डिफरेंस दिखाया है कि एक तो चिड़िया वो है जो खुले आकाश में घूमती है, फ्री है एकदम, और एक चिड़िया वो है जो पिंजरे में कैद है। तो दोनों की सोच में क्या डिफरेंस है दोनों चिड़ियाओं के, और दोनों की लाइफ में क्या डिफरेंस है, और आउटलुक में उनके क्या डिफरेंस है। तो यहाँ पे पोएट एक तरीके से दो चिड़ियाओं की लाइफ के बारे में बता रहा है, उनके लाइफ के डिफरेंसेस और उनके थॉट के डिफरेंसेस के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया है पोएम में। तो अब हम step by step, line by line देखेंगे कि क्या मतलब है पोएम का। A free bird leaps on the back of the wind and floats downstream till the current ends and dips his wing in the orange sun rays and dares to claim the sky. यहाँ पे बात की गई है उस चिड़िया के बारे में जो खुले आकाश में घूम रही है, ठीक है। तो जो खुले आकाश में घूमती है तो क्या बता रहा है, a free bird leaps on the back of the wind, मतलब जो आकाश है, जो विंड्स हैं, ये उनके साथ फ्लो में बिल्कुल फ्री होके घूम रही है। And floats down stream, down stream मतलब होता है कि एक तरफ से नीचे आ रही है फिर ऊपर जा रही है, इस तरीके से आराम से घूम रही है। करंट, किसकी करंट की बात हो रही है? विंड करंट, जो हवाएं चल रही हैं उसके साथ ये स्काई में घूम रही है। ये उस चिड़िया के बारे में बात हो रही है जो स्काई में फ्री है, एकदम फ्री है, ठीक है। And dips his wing in the orange sun rays, यहाँ पे पीछे सन है और सन की रोशनी पड़ रही है इसके ऊपर, चिड़िया के ऊपर, और इसके जो और जो इसके विंग्स हैं, मतलब वो उस सन की चमक में क्या हो रहे हैं, ऑरेंज ऑरेंज दिख रहे हैं। तो कहीं ना कहीं कहने का मतलब सिर्फ ये है कि ये खुले आसमान में घूम रही है। यहाँ पे जो लाइन यूज हुई है and dares to claim the sky, इसका मतलब क्या है, वो जो वो इतनी ज़्यादा फ्री है चिड़िया कि जो पूरा यूनिवर्स है वो उसका है। वो ये बोल सकती है कि पूरा स्काई मेरा है, पूरा यूनिवर्स मेरा है, मतलब इतनी ज़्यादा फ्री है। तो यहाँ पे इस चिड़िया की डिग्री ऑफ फ्रीडम के बारे में बात की है पोइट ने, जो इस लाइन से क्लियर होती है। आगे बढ़ते हैं इसमें, a bird but a bird that stalks down his narrow cage can seldom see through his bars of rage. His wings are clipped and his feet are tired, so he opens his throat to sing. अब यहाँ पे दूसरी चिड़िया के बारे में बात हो रही है जो कि कहाँ पे है, एक केज के अंदर है। ये केज है, इसके अंदर चिड़िया है, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था। अब इसके बारे में बात हो रही है, तो यहाँ पे क्या है, but a bird that stalks down his narrow cage. अब यहाँ पे एक उसकी बात, बट, ठीक है, एकदम से चेंज हुआ सिनेरियो। अब एक बर्ड वो भी है जो केज में, पिंजरे में बंद है, जो ज़्यादा दूर देख भी नहीं सकती, ठीक है। उसके बार्स लगे हैं रेज के, मतलब एक तरीके से ये जो बार्स हैं, ये जो पिंजरे में डंडे लगे होते हैं ऐसे तरह, अगर आपने पिंजरा देखा है तो उसके जो बार्स हैं, जो डंडे लगे हैं, वो एक तरीके से उसे रोकते हैं उसके अंदर, पिंजरे के अंदर, ठीक है। और उसके जो पंख हैं वो क्या हैं, क्लिप्ड हैं, उसके जो पंख हैं ज़्यादा आगे वो उड़ ही नहीं सकती, वो सिर्फ इस पिंजरे के अंदर ही घूम सकती है। तो कहीं ना कहीं उसके पंखों पर रोक लगा दी गई है, ठीक है। उसके जो पैर हैं वो क्या हुआ है, पैरों को बांध दिया गया, पैर भी ज़्यादा उसके मूव नहीं कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ये दिखा रहे हैं जो कितनी ख़राब कंडीशन है एक चिड़िया की जो पिंजरे में कैद है, ठीक है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ उसका जो गला है, जो थ्रोट है, वो ओपन है, फ्री है, वो सिर्फ गा सकती है, ना वो उड़ सकती है, ना वो ज़्यादा टहल सकती है, कुछ नहीं कर सकती। इस पिंजरे में उसकी ज़िंदगी है, जो कि एक पोइट ने काफ़ी ख़राब उसकी लाइफ दिखाई है उस चिड़िया की, जो एक सिर्फ पिंजरे में बंद है, सिर्फ उसका गला खुला हुआ है, थ्रोट उसका फ्री है, वो सिर्फ गा सकती है और कुछ भी नहीं कर सकती। आगे बढ़ते हैं फिर, the caged bird sings with a fearful trill of things unknown but longer for still, and his tune is heard on the distant hill, for the caged bird sings of freedom. अब यहाँ पे क्या है कि ये जो CageBird है, ये इसकी आवाज़, ये जो गाती है उसमें एक फियर है, एक डर है, ठीक है। और ये जो गाती है ये किन चीज़ों के बारे में गाती है, ये उन चीज़ों के बारे में आ, आ, गाती है जो उसके पास नहीं है। क्या नहीं है इसके पास? फ्रीडम। तो ये जो बातें कर रही है केज में जो चिड़िया है, ये जो गाने गा रही है, ये किसके बारे में गाती है? मेनली फ्रीडम के बारे में गाने गाती है। बट इसकी आवाज़ में एक डर है। डर किस चीज़ का है? एक अननोन चीज़ का डर है। अननोन चीज़ का डर क्या है? इसकी डिज़ायर है कि ये फ्री हो जाए, ये भी खुले आकाश में उड़े, पर डर किस चीज़ का है कि इसको पता है कहीं ना कहीं कि पता नहीं ये सिर्फ उसकी जो ख्वाहिशें हैं, ये सपने हैं, कभी पूरे होंगे या नहीं होंगे, इसलिए उसके अंदर एक फियर है, अननोन फियर, ठीक है। और फिर वो क्या, यहाँ पोइट बोल रहा है जो उसकी ट्यून है, जो ये गाना गा रही है केज में जो बर्ड है फ्रीडम के बारे में, ये बहुत दूर तक सुनाई देती है, ठीक है, डिस्टेंट हिल तक सुनाई दे रही है, ठीक है। और ये किसके बारे में गाना गाती है? फ्रीडम के बारे में। फिर अब फिर दोबारा वापस बात हो रही है, पोइट ने करी है उस बर्ड के बारे में जो आकाश में घूम रही है, जो फ्री है। The free bird thinks of another breeze and the trade wind soft through the sighing trees and the fat worms waiting on a dawn bright lawn and he names the sky his own. यहाँ पे देखिए फिर बड़ी अच्छी कंडीशन के बारे में बात हो रही है फ्री बर्ड के। ये फिर घूमती है हवाओं में, हवाओं के साथ ये भी झोंके लेती है, जो फ्री बर्ड हवा में उड़ती है, ठीक है। जो ट्रीज के बारे, जो ट्रीज होते हैं, ट्रीज के जब हिलते हैं, हवाएं चलती हैं, तो उन हवाओं के साथ ये घूमती है। अच्छा, साइंग ट्रीज का मतलब क्या है? साइंग इन जनरल थोड़ा सा जब यहाँ पे बात हो रही है एक ट्रीज के बारे में, जो थोड़ा सा ये दिखा रहे हैं कि ट्रीज की जो कंडीशन है वो भी थोड़ा थोड़ा उस CageBird जैसी है, क्योंकि ट्री भी क्या कर रहे हैं, साई कर रहे हैं। साई ज़्यादातर लोग तब करते हैं जब कुछ खराब हो जाए, हैवी ब्रीथिंग करते हैं, अरे कुछ हो गया, खराब हो गया ऐसे। तो साइंग ट्रीज के बारे में बात क्यों हो रही है? क्योंकि ट्री की भी कंडीशन थोड़ा बहुत हद तक CageBird की तरह है, वो एक ही जगह खड़े रह सकते हैं, वो फ्री नहीं है, ठीक है। लेकिन उनके बीच में से जो हवा पास होती है ट्रीज के बीच में से, उन्हीं हवाओं के झोंकों के साथ कौन उड़ता है? फ्री बर्ड, और ये फ्री बर्ड इंतजार करती है नीचे जो वॉर्म्स होते हैं, वॉर्म्स कीड़े मकोड़े होते हैं, क्योंकि ये जो चिड़ियाँ होती हैं उन्हीं वॉर्म्स को, कीड़े मकोड़ों को खाती हैं। और फिर बात हो रही है and he names the sky his own, पूरा जो उस जो फ्री चिड़िया है, पूरा आकाश उसका है, पूरी दुनिया उसकी है, राजा है, वो कहीं भी घूम सकती है। उसके बाद फिर यहाँ बात हो रही है but a caged bird stands on the grave of dreams. लेकिन अब यहाँ पे फिर दोबारा वही उसी CageBird के बारे में बात हो रही है। वो कहाँ, यहाँ पे क्या बता रहा है, CageBird कहाँ खड़ी हुई है, केज के अंदर खड़ी है। और केज क्या है, उसकी जो सपने हैं उनका क्या है, ग्रेव है। ग्रेव मतलब क्या होता है, ग्रेव मतलब होता है जहाँ पे सब तुम्हारे, यहाँ पोएम में इसका मतलब क्या है, पोएम में मतलब है कि जहाँ तुम्हारे सारे सपने आके मर जाएं। ग्रेवयार्ड में कौन होता है, जो लोग मर जाते हैं उनको लेके जा रहे हैं। तो यहाँ पे यही बात हो रही है कि जो केज में जो बर्ड है उसके तो सारे सपने बेचारे के सारे सपने मर गए हैं उस CageBird के, क्योंकि वो कभी भी बाहर नहीं निकल सकती। उसका सपना क्या है, आकाश में उड़ना, फ्री होके पहली बर्ड की तरह, ठीक है। और उसकी जो शेडो शाउट आउट करती है, क्या करती है, जो उसका जो शेडो है वो भी, जो उसकी परछाई है CageBird की, वो भी ऐसा लगता है जैसे कि एक बुरा सपना है, बुरे सपने की तरह उसमें आवाज़ आती है चीखने की, चिल्लाने की, उसकी शेडो में भी, परछाई में भी। क्यों? क्योंकि वो हमेशा पिंजरे में बंद रहेगी, कभी भी फ्री बर्ड की तरह आकाश में उड़ नहीं सकती। उसके फिर वही बात हो गई, जो पंख हैं बंधे हुए हैं, क्लिप्ड हैं, उसके पैर भी बंधे हुए हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी उसका गला फ्री है, वो गा, गाने के लिए अपना गला ओपन करती है, ठीक है। फिर यहाँ बात हो रही है the caged bird sings with a fearful trill of things unknown but longer for skill and his tune is heard on a distant hill for the caged bird sings of freedom. ये फिर वही एक तरीके से आप देखोगे स्टैंजा रिपीट हो रहा है जिसके बारे में पहले मैंने बात की हुई है। वापस वही है कि ये केज्ड में जो बर्ड है पिंजरे में है, इसकी आवाज़ में जो ये गाना गाती है उसमें भी एक फियर है। फियर क्यों है? क्योंकि इसको कहीं ना कहीं पता है ये अब ज़िंदगी भर इस पिंजरे में रहने वाली है, ये इससे बाहर नहीं आ पाएगी। लेकिन उसके बाद भी उसकी स्पिरिट देखिए, मेन चीज़ इसकी स्पिरिट है। स्पिरिट क्या है? वो गाने किसके गा रही है? फ्रीडम के। इतनी दुख में होके, इतनी लाइफ में परेशानियां होने के बाद भी उसने हिम्मत नहीं आ रही है। उसको मालूम है शायद जो वो चीज़ें सपने देख रही है केज में बैठी, बट उसे फ्रीडम कभी नहीं मिलेगा ज़िंदगी में, लेकिन उसके बाद भी वो जो वो गाने गाती है उसमें एक होप है, ठीक है, उसने हार नहीं मानी है, अभी भी वो गाने फ्रीडम के गा रही है। ये चीज़ है, मतलब कहीं ना कहीं इससे मैसेज क्या मिलता है पोएम से कि अगर हम लाइफ में कितनी भी एडवर्स कंडीशंस आ जाएं, कितनी भी ख़राब कंडीशंस आ जाएं, जब आपको लगे कोई रास्ता नहीं है, लेकिन उसके बाद भी आपको होप नहीं छोड़नी चाहिए और हमेशा आपको अच्छा और पॉजिटिव सोचना चाहिए। ये पोएट का लेसन है। लाइफ में कितनी भी मुश्किलें आ जाएं, कुछ भी हो जाए, लेकिन आपको होप नहीं छोड़नी चाहिए और आपको हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए। ये इसकी यहाँ पे ये दिखाया गया है इस कहानी के माध्यम से। जनरली ये जो कहानी है ना, ये मैं आपको बताऊं, यहाँ पे बात हो रही है अफ्रीकन अमेरिकन्स की, ठीक है। अफ्रीकन अमेरिकन्स की बात क्यों हो रही है? क्योंकि अमेरिका में ना एक सिविल वॉर हुआ था, थोड़ा सा पढ़िएगा इसके बारे में। अमेरिका में एक सिविल वॉर हुआ था। वो सिविल वॉर क्या हुआ था? सिविल वॉर का मतलब होता है कंट्री के अंदर लड़ाई हो जाना। तो अमेरिका में अंदर ही अपने यूएसए में अंदर ही कंट्री में लड़ाई हो गई थी। लड़ाई क्या हुई थी? जो अफ्रीकन अमेरिकन थे, यानी कि जो ब्लैक्स थे, ब्लैक्स के बीच में और वाइट्स के बीच में लड़ाई हुई थी।
ठीक है, आपस में ये लड़ गए थे। तो कहीं ना कहीं जो ब्लैक्स थे इनको टॉर्चर किया जा रहा था वाइट के द्वारा, ठीक है। ब्लैक्स को वोटिंग के राइट्स नहीं मिलते थे, ब्लैक्स को डिस्टिंग्विश किया जाता था। तो अमेरिका में आज जो फ्रीडम है वो पहले नहीं था। तो कहीं ना कहीं ये जो पोएट है इस, इसने जो पोइम लिखी है थोड़ा सा इस कंटेक्स्ट में भी लिखी है, क्योंकि अफ, ये अफ्रीकन्स जो थे अमेरिका में, इनको अफ्रीकन अमेरिकन बोलते हैं, तो इनकी कंडीशंस जो थी थोड़ी इन पर टॉर्चर किया जा रहा था, इनकी कंडीशन भी एक तरीके से CageBird की थी, इनको फ्रीडम नहीं मिल रहा था। तो यहाँ पे पोएट ने इसलिए पोएम लिखी थी ताकि इनके अंदर एक इंस्पिरेशन भरे और ये भी अपने गुलामी से आज़ाद होने के लिए आवाज़ उठाएं, ठीक है। तो ये है मीनिंग। तो गाइस ये था वीडियो, आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि अगला वीडियो आप किस पे चाहते हैं। Have a nice day, bye bye, take care.